तो जय श्री राम दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बढ़िया होगे, मस्त होगे, स्वस्थ होगे और हमारे वीडियो देख रहे होगे।
सो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं सोहसराय, बिल्कुल सोहसराय से पहले और पंचानवे नदी का जो पुल है ना उससे बिल्कुल आगे थोड़ा सा आ चुके हैं। तो इसके आगे देखोगे ना तो यहाँ पे एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा सा दुर्गा माता का पंडाल बना है और फिर यहाँ से बहुत ही प्यारा सा मूर्ति यहाँ पे दुर्गा माता का विराजमान किया हुआ है। सो फाइनली गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं सोहसराय, जिसका वीडियो मैंने ना जिक्र कर रहा था इसके पिछले वाले वीडियो में कि ये वाली पंडाल ना काफ़ी यूनिक होने वाली है, क्योंकि पैरेलल यहाँ पे पंडाल एक है, एक दाएं तरफ तो एक बाएं तरफ। लाइक देख सकते हो दाएं साइड वाला है और फिर उस तरफ बाएं साइड में दुर्गा माता बैठे हैं, बिल्कुल पैरेलल दोनों, बिल्कुल ना दोनों आमने सामने में बैठते हैं यहाँ पे। तो फाइनली गाइस ये देख सकते हो ये अपना यहाँ का कुछ ऐसा सीन है। सोहसराय जो पुल है ना फ्लाईओवर का, ये फ्लाईओवर है ना पंचानवे नदी के ऊपर वाला, वहाँ का व्यू है गाइस। कितना भीड़ है आप लोग देख सकते हो और सामने के साइड लाइटनिंग देख रहे हो, कितना प्यारा सा लाइटनिंग लग रहा है वो भी आप देख सकते हो गाइस। सो फाइनली गाइस अभी देख सकते हो कुछ ऐसा है खाने पीने वाला सारा कुछ, जो भी लड़की है सबका शॉपिंग है सब है, सारा कुछ यहाँ पे है गाइस, आप लोग देख सकते हो। अभी कुछ ऐसा भीड़ ये सब भी हो रखा है लाइक अभी आप देख सकते हो। और फिर यहाँ पे बिल्कुल बाजू में ये अपना दुर्गा माता का मंदिर है, आप लोग देख सकते हो बहुत पहले से मंदिर है। और इनके इनके ना दुर्गा माता का जस्ट बाजू में आप लोग देख सकते हो गाइस यहाँ पे अपना दुर्गा माता का एक और पंडाल है। और इसे थोड़ा सा आगे जाएंगे ना अपन लोग तो अपन लोग को ना एक बहुत ही प्यारा सा खाने पीने का व्यवस्था किया गया है। लाइक ये देख सकते हो लंगर लगा हुआ है। और फिर यहाँ पे बहुत सारे लोग जो है ना, सारे लोग लाइन में लग लग के खा रहे हैं। मैं भी आपको लाइन में दिखा रहा हूँ। प्लस यहाँ पे देखो सब्जी, हलवा, पूड़ी ये सब मिलता है। और यहाँ पे लाइन देखो ना तो लाइन में सारे लोग कतार में कुछ इस प्रकार लगे हैं, आप लोग देख सकते हो। और प्लस साइड में मंटू भी जा रहा है कि ये भी लाइन में लगेगा और फिर ग्रहण करेगा गाइस, खाना ये सब खाएगा। तो अभी यहाँ पे देख सकते हो सारे लोग को पूड़ी मिल रहा है, सब्जी मिल रहा है और फिर हलवा मिल रहा है। इसके बाद हम भी जाएंगे, हम भी थोड़ा बहुत लंगर का खाना खाएंगे और फिर मेला घूमेंगे गाइस। तो अभी चलते हैं। सो फाइनली गाइस आप देख सकते हो यहाँ का कुछ माहौल ऐसा है। और सामने एक साइड देखो ना तो बिल्कुल ही माँ वैष्णो देवी का गुफा टाइप का यहाँ भी बनाया हुआ है। तो इसके अंदर चलते हैं और फिर आपको अंदर से आपको सारा व्यू दिखाते हैं गाइस। लाइक देख सकते हो यहाँ से कैसा है। सो अभी अपन लोग अंदर के साइड जा रहे हैं और फिर अंदर में आपको दिखाते हैं व्यू। तो अभी देख सकते हो बाहर के साइड कुछ ऐसा नज़ारा है। और फिर अंदर चलो ना तो यहाँ पे देखो समर मेरे साथ है जो कि पांडे जी हैं। और अभी हम लोग अंदर के साइड एंट्री ले रहे हैं। और ये अपना बजरंग बली है गाइस, जय श्री राम। और यहाँ से अंदर चलो ना तो कुछ आपको ऐसा माहौल दिखेगा शाम के टाइम में। मैंने आपको दिन में दिखाया था ना, लेकिन अभी शाम का व्यू गाइस, रात का व्यू है। और इस तरफ देखो, ये देखो समर को भाई पंखा में हवा खा रहा है, ये देख लो एकदम सामने में ना चिल्ड चिल्ड सा हवा यार, एकदम मस्त वाला हवा आ रहा है। और सामने के साइड सारे लोग वीडियो ये सब बनाते हुए जा रहे हैं। हम भी सोचे यार चलो हम भी दिखा देते हैं आपको। और फाइनली ये अपना शंकर भगवान, हर हर महादेव। और यहाँ पे समर भाई मतलब पोज ही दे देता जा रहा है गाइस ये।
सो फाइनली अपना ये दुर्गा माता है, यहाँ पे भीड़ देख रहे हो कितना सारा भीड़ है। अभी ये तो शुरुआत है गाइस। यहाँ पे ना आपको मैं टॉप टॉप सब पंडाल दिखाने वाला हूँ। ये अपना दुर्गा माता जो कि काफ़ी अच्छे लग रहा है और गणेश भगवान जी। सो फाइनली गाइस अभी अपन लोग आ चुके हैं सो सराय से आगे और एतवारी बाजार इसको बोल सकते हो। ऊपर के साइड शंकर भगवान का देख रहे हो तो नीचे के साइड लिखा रहा था लाइटनिंग के साथ शिवा। और फिर यहाँ से अंदर जाओ ना तो गाइस भीड़ आप लोग देख लो, प्लस डेकोरेशन काफ़ी हैवी तरीके से, काफ़ी अच्छे तरीके से डेकोरेशन हुआ। प्लस सामने की साइड अपना दुर्गा माता और दोनों रोड एकदम डेकोरेट हो रखा है गाइस। सामने की साइड दुर्गा माता, अगर लेफ्ट साइड देखो ना तो उधर भी एक डेकोरेशन है और राइट साइड देखो तो उधर भी एक डेकोरेशन हो रखा है। तो अभी आप लोग को पहले दुर्गा माता को दिखाते हैं, उसके बाद आगे की तरफ जाते हैं हॉस्पिटल मोड़ की तरफ, उसके बाद भैंसासुर जाएंगे गाइज। तो चारों तरफ का नज़ारा आप देख रहे हो कैसा नज़ारा है। ओ भाई इतना भीड़ गाइस देख सकते हो यार, कितना भीड़ है भाई। मतलब देख रहे हो यहाँ पे आरती ये सब होता है सारा कुछ, आप आरती ले सकते हो। और सामने की साइड दुर्गा माता, ये मैं जूम करके दिखा रहा हूँ। सारे लोग सेल्फी ये सब ऊपर चढ़ने के बाद सेल्फी लेते हैं, फोटोज लेते हैं। तो अभी निकलते हैं और फिर दूसरा पंडाल आपको दिखाते हैं गाइस। सो फाइनली गाइस ये कुछ ऐसा पंडाल है, आप लोग देख सकते हो कितना प्यारा सा और कितना अच्छा सा पंडाल है। आप लोग देख के ही बता सकते हो कितना प्यारा सा पंडाल है। लाइक ऊपर के साइड देखो ना तो काफ़ी अच्छा अच्छा सा व्यू आ रहा। और इधर के साइड देखो ना तो इधर भी लंगर लग चुका है, बिल्कुल सारे लोग लाइन में लग के खा रहे हैं और बहुत ही लंबा लाइन थी गाइस। और यहाँ पे देखो ना तो अपना एक दुर्गा माता, बहुत ही मस्त मूर्ति, बहुत ही प्यारा सा मूर्ति यहाँ भी बनाया गया है। और फिर यहाँ का डेकोरेशन भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे आगे आओगे ना तो अपना भैंसासुर आ चुके गाइस। फाइनली आप लोग को जो इंतजार कर रहे थे ना वो इंतजार खत्म हुआ गाइस। अभी अपन लोग आ चुके हैं भैंसासुर। और यहाँ का सीन देखो ना, नाइट का सीन तो गाइस काफ़ी हेवी और काफ़ी मस्त एकदम लग रहा है देखने में, आप लोग देख सकते हो। बहुत ही प्यारा सा यहाँ पे पंडाल बनाया गया, माँ देवी वैष्णो माता का गुफा ये बनाया गया है गाइस। सो अभी ना मैं आपको सारा पंडाल दिखाता हूँ गाइस। लाइक ये वाली जो पंडाल है ना अपना माँ वैष्णो देवी का पंडाल, ये अभी आपको मैं पूरा डिटेल में दिखाता हूँ। पल प्लस आप ना ये काली माता का मूर्ति देखो जो कि बहुत ही अद्भुत सा ये मूर्ति लगता है। हर एक साल ना यहाँ पे कुछ अलग ही निशानी छोड़ जाते हैं भैंसासुर, जो भी काली मोड़ इसको हम लोग बोलते हैं। तो यहाँ से भी आप लोग को दिखाते पूरा यहाँ का जो पंडाल है ना भैंसासुर का, काली माता का, ये सारा पंडाल अभी आपको दिखाते हैं। लाइक दूर से देख रहे हो बजरंगबली इधर राम जी को लेके जा रहे हैं, फिर उधर राम भगवान और बजरंगबली का मिलन हो रहा है। पहाड़ पे सारा कुछ दर्शाया गया है, each and everything. So finally guys अभी अपन लोग आ चुके हैं, आप लोग गेस करो किधर आ चुके हैं, गेस करो। अगर गेस नहीं किए हो तो पूछो, मैं बता सकता हूँ आप किधर आ चुके हैं अभी अपन लोग। तो अभी अपन लोग ना नई सराय आ चुके हैं। यहाँ से आप लोग सामने चले जाओगे ना तो बिल्कुल आप लोग रेलवे स्टेशन चले जाओगे और अपन लोग को लेफ्ट जाना है सामने के अंदर साइड जाने के बाद तो अपन लोग मोहद्दीनगर जाएंगे।
सो फाइनली गाइस मोहद्दीनगर का एंट्री हो चुका है अपना। और फिर यहाँ से जाएंगे ना कुछ ऐसा सीन आता है, आप लोग देख सकते हो कुछ इस प्रकार सीन आता है गाइस। और अपन लोग बस जाते जा रहे हैं, भीड़ देख रहे हो भाई कितना भीड़ है गाइस, ये देखो भीड़। और ऊपर की साइड ना सारे लोग चढ़ चढ़ के ना ऐसे ही बैठे हुए रहते हैं कि भाई जल्दी से लाइन टूटे और फिर जल्दी से अपन लोग माता रानी का दर्शन करें। सो फाइनली गाइस अभी अपन लोग आ चुके हैं मोहद्दीनगर का पंडाल के पास। यहाँ का भाई थीम है फेरी टेल्स का थीम पे बनाया गया है, फेरी टेल्स का वेस्ट थीम पे मतलब यहाँ पे पंडाल बनाया गया। प्लस अंदर के साइड मूर्ति देखो ना, तो सामने के साइड देखो अभी दुर्गा माता कैसे विराजमान एकदम ऊपर में। ये मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो गाइस कितना एकदम फिनिशिंग कितना अच्छा लग रहा है ना ये पंडाल। तो ये पंडाल ना खुद में ही काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। यहाँ भी कुछ अलग ही हमेशा हर ईयर किया जाता है, हर एक साल ना नया नया तरीके का पंडाल बनाया जाता है। इस बार फेरी टेल्स का बनाया गया था पंडाल, अभी नेक्स्ट क्या बने।
सो गाइस इसमें ना अंदर सिर्फ बच्चे लोग का ही है ज़्यादातर, ऐसा बाहर से बहुत सारे लोग जो भी अंदर से आ रहे हैं ना भाई पैसा का वेस्ट कर रहे हैं, अंदर जा रहे हैं और बाहर आने के बाद बोल रहे हैं अंदर कोई अच्छा चीज़ है ही नहीं बड़े लोग का, और ऐसे ही बेफालतू सा है। तो अपन लोग यहाँ से निकलते और फिर आगे पुल पर की तरफ चलते हैं गाइस।
सो गाइस जैसे ही थोड़ा सा आगे आते हैं ना तो अपन लोग को दिखाते गाइस ये कुछ कैसा पंडाल लग रहा है ना, आप लोग देख सकते हो। ऊपर के साइड एकदम कितना मस्त प्यारा सा एकदम घेरा हुआ है, प्लस बीच बीच में झूमर झूमर टाइप का दिया हुआ ना, बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छा पंडाल लग रहा है गाइस। और यहाँ पे सामने डिज्नीलैंड लगा हुआ है, आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे आगे आएंगे ना तो यहाँ पे पंडाल नहीं, यहाँ पे पहले से दुर्गा माता का मंदिर है, उसी को डेकोरेट करके ना इस तरीके से बनाया गया ना गाइस कि अभी मैं आपको दिखाता हूँ, आप लोग खुद बताना कितना प्यारा ये मंदिर लग रहा है। तो फाइनली गाइस ये देख सकते हो मनोकामना देवी मंदिर ये है। और फिर सामने एक साइड देखो ना, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ गाइस अभी लाइक देख सकते हो। और अभी अपन लोग आ चुके हैं पुल पर गाइस, लाइक ये अपना पुल पर आ चुके हैं। और सामने के साइड अपना बिल्कुल ही प्यारा सा और बिल्कुल बिल्कुल ही अच्छा सा बहुत ही भव्य पंडाल बन के हो चुका है रेडी। और इसके पहले वाले वीडियो में भी मैंने आपको दिखाया था, बट आज मैं आपको सारा टॉप पंडाल दिखा रहा हूँ गाइस। तो बस वीडियो में बने रहना। और फिर यहाँ से देखो ना तो पंडाल कुछ ऐसा, और सामने की साइड देखो ना तो अपना दुर्गा माता बिल्कुल ही नए अंदाज में यहाँ पे बना के रखा गया है। बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत पंडाल है। प्लस मूर्ति बहुत अच्छे तरीके से बनाया गया, बहुत ही अच्छा फिनिशिंग है गाइस, आप लोग देख सकते हो। और सो फाइनली गाइस अभी अपन लोग बिल्कुल पुल पर से बिल्कुल सामने की साइड अंदर लिए ना, जिधर नालंदा मिष्ठान उधर अंदर आओ ना तो बिल्कुल रोड के ऊपर अपना एक दुर्गा माता का मंदिर बनाया गया, पंडाल बनाया गया। आप लोग ऊपर के साइड देख सकते हो, हम लोग नीचे से जा रहे हैं और ऊपर के साइड अपना दुर्गा माता मस्त वाला पंडाल पे विराजमान है। और फिर हम लोग बस आगे की साइड जा रहे हैं क्योंकि घंटी गली जाने के लिए सोच रहे हैं, बट मेरे को उतना घंटी गली का मेरे को मूर्ति उतना पसंद नहीं आया, बट फिर भी सही है गाइस। गाइस अभी अपन लोग आ चुके हैं कहाँ गेस करो, मछली मार्केट के बिल्कुल ही आगे और कोलकाता बाजार के बिल्कुल ही थोड़ा सा पहले। तो सामने की साइड देखो ना तो यहाँ पे कान्हा जी पर्वत को उठा के रखे एक उंगली पे, और जस्ट वही जो पहाड़ पे उठा के रखे ना कान्हा भगवान, उन्हीं के जस्ट ऊपर में अपना दुर्गा माता विराजमान है। तो ये पंडाल भी कुछ अलग ही पंडाल लग रहा है।
देख लो अभी अपन लोग नाला रोड में आ चुके हैं और फिर इधर का देख रहे हो गाइस सारा लाइटनिंग एकदम कितना भयानक लग रहा है। और इधर की साइड भीड़ देखो ना तो भाई काफी गंदा वाला एकदम बहुत ही ज्यादा भीड़ है। और इधर की साइड देखो सामने की साइड झूला है सब। और फिर यहाँ पे अपना नाला रोड का एक लौता दुबई का मंदिर, शिव मंदिर के नाम से जो ये बना है ना यहाँ पे पंडाल, वो आप लोग देख सकते हो गाइस, कुछ इस प्रकार है। आपने मेरा लाइव में भी देखा होगा और प्लस वीडियोज में भी देखा होगा, बट अभी ना मैं एक बार फिर से दिखा रहा हूँ आपको। भाई रुक जा यार, ये कुछ ऐसा सीन आ रहा है गाइस। तो अभी ना अपन लोग यहाँ से डायरेक्ट घर की तरफ निकलने के लिए सोच रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे भीड़ देख रहे हो और बारह बज चुका है गाइस, मतलब साढ़े ग्यारह हो रखा है। और फिर यहाँ पे भीड़ देखो कैसा भीड़ है।